इस फिल्म में हम एक गांव की ऐसी परंपरा के बारे में जानेंगे जहां हर दस साल में डोंग नाम के सरनेम वाली एक लड़की का बलिदान दिया जाता है ताकि उनके गांव से बहुत ही बड़ा और खतरनाक पाइथन दूर रह सके, क्योंकि वो पाइथन हर दस साल में उस गांव पर हमला करता है, जिसे रोकने के लिए गांव वाले उस लड़की को पाइथन की भेंट चढ़ा देते हैं, जिससे वो गांव के बाकी लोगों को छोड़कर अगले दस साल के लिए गांव से चला जाता है। लेकिन इस बार जब वो पाइथन गांव में हमला करने आता है तो गांव के लोग वेंजुअन नाम की लड़की का बलिदान देने का तय करते हैं, क्योंकि वो पूरे गांव में आखिरी डोंग सरनेम वाली लड़की बची है। पर वेंजुअन का भाई वेनलिन अपने बहन को बचाने के लिए अपनी जान की बाजी लगा देता है ताकि अपनी बहन को अंधविश्वासी गांव के लोगों से बचा सके। तो क्या वेनलिन अपनी बहन को बचा पाएगा या फिर उसकी बहन भी मासूम लड़कियों की तरह इस अंधविश्वास का शिकार होकर रह जाएगी, यही हमें इस मूवी में जानने को मिलेगा, इसलिए वीडियो के अंत तक बने रहे। अब फिल्म की शुरुआत में हमें एक बैकग्राउंड जानकारी से बेलो गांव के बारे में बताया जाता है कि उस गांव में एक अजीब परंपरा है और उस परंपरा के अनुसार उस गांव के लोग हर बीस साल में अपने पूर्वजों की कब्रों को खुलवाकर उसकी सफाई करवाते हैं। फिर हम दो आदमियों को देखते हैं जो एक कब्र की सफाई करने आए थे, लेकिन जब वो उस कब्र के ताबूत को खोलते तो उसके अंदर उन्हें सांप के अंडे दिखाई देते हैं जो काफी अनोखे और बाकी अंडों से अलग थे। इसलिए उनमें से एक आदमी वो अंडा चुरा कर अपने पास रख लेता है, लेकिन तभी वहाँ सांप आ जाता है जो उसे काट कर बुरी तरह से घायल कर देता है। इसलिए वो मदद के लिए तुरंत बाहर आता है, लेकिन उसका दूसरा साथी वहीं फंस जाता है जिसे कई सारे सांप घेर लेते हैं। इधर दूसरा आदमी बाकियों के पास आकर उनसे कहता है कि मुझे बचा लो, सांप ने मुझे काट लिया है। लेकिन वो लोग उस बेचारे की मदद करने के बजाय सांप से ही माफी मांगने लगते हैं ताकि वो बाहर आकर उन्हें परेशान ना करे, क्योंकि वो सांप की पूजा करते हैं। लेकिन इससे वो बेचारा वहीं तड़प तड़प कर अपना दम तोड़ देता है। अब उनमें से एक आदमी जिसकी पूर्वज की वो कब्र थी वो ताबूत के पास आता है, जहां उसे दूसरा आदमी दिखाई देता है जिसे सारे सांपों ने मिलकर मार दिया था। और तभी वहां बहुत ही विशाल पाइथन आकर उस आदमी को कच्चा निगल जाता है। अब अगले सीन में हम वेंजुअन नाम की लड़की को देखते हैं जिसे गांव के लोगों ने बंदी बनाकर रखा था ताकि पाइथन को उसकी बलि दे सके, जिससे वो उन्हें फिर से परेशान करने नहीं आएगा। तब वहाँ वो पाइथन आता है जो बहुत ही विशाल और खतरनाक था, जो आते ही गांव के लोगों पर हमला करके उन्हें मारने लगता है, जिसकी साथ ही ये सीन यहीं कट हो जाती है। अब हमें कुछ समय पहले का सीन दिखाया जाता है कि आखिर गांव वाले वेंजुअन की बलि क्यों देना चाहते हैं। तब वेंजुअन का भाई वेनलिन चुपके से घर में सांप का मांस खा रहा होता है, जो देख कर उसकी माँ घबरा जाती है, क्योंकि अगर किसी ने देख लिया कि वेनलिन सांप का मांस खा रहा है तो उसके साथ घर वालों को भी मार दिया जाएगा। दरअसल वेनलिन और वेंजुअन दोनों इस अंधविश्वास पर भरोसा नहीं करते, लेकिन उनकी माँ अपने बच्चों को किसी भी मुसीबत में पड़ता नहीं देख सकती, इसलिए वो सांप के मांस को मिट्टी में दबा देती है और वेनली द्वारा पकड़े गए बाकी सांप को उसे छोड़ देने को कहती है, जिस पर ना चाहते हुए भी वेनलिन को मानना पड़ता है। इधर गांव में लीडर के बेटे वेनुआ की शादी का समारोह चल रहा होता है, जहां वेनवी अपनी पत्नी यूक्विन के साथ शहर से गांव में आता है। तब उन्हें आते हुए वेनलिन और वेंजुअन देख रहे होते हैं, जिन्हें श्योकिन भी देख लेती है। वहीं दूसरी तरफ वेनलिन की मां शादी में जाने की कोशिश करती है, लेकिन इनविटेशन कार्ड ना होने के कारण लीडर का भाई उसे अंदर जाने से रोक देता है। तब वहाँ चुनुआ नाम की काफी सुंदर लड़की आती है, जो अपनी सुंदरता का फायदा उठाते हुए लीडर के भाई को बिना इनविटेशन कार्ड के अंदर जाने के लिए मना लेती है, जो देखकर वेनली की माँ को काफी बुरा लगता है। अब रात के समारोह में चुनहुआ काफी सारे शराब पी लेता है, इसलिए लीडर के भाई का बेटा वैंग चुनुआ को वहां से ले जाता है। लेकिन तब चुनुआ को अकेला पाकर लीडर का भाई उससे जबरदस्ती करने की कोशिश करता है। तो वहीं दूसरी तरफ वेनली भी मौजूद होता है, जो पकड़े गए सांप को पानी में छोड़ने आया था। पर अब लीडर के भाई को चुनुआ के साथ जबरदस्ती करता देख वो जैसे उसे बचाने जाने वाला होता है कि तभी पानी से वो पाइथन बाहर निकलता है, जो लीडर के भाई पर हमला करके उसकी हत्या कर देता है। जो देखकर अब बाकी सारे लोग वहां आ जाते हैं, लेकिन किसी को भी चुनुआ की बातों पर विश्वास नहीं होता कि लीडर का भाई उसके साथ ऐसा कर सकता है। वहीं वेनलिन भी उन्हें समझाने की बहुत कोशिश करता है कि चुनुआ बिल्कुल सही कह रही है, लेकिन वैंग उसकी एक ना सुनकर उसे मार मार कर बेहोश कर देता है। अब गांव का लीडर ये तय करता है कि पाइथन से पीछा छुड़ाने के लिए उन्हें डोंग सरने वाली लड़की का बलिदान देना होगा। तब उन्हें पता चलता है कि पूरे गांव में डोंग सरने वाली लड़की सिर्फ वेंजुअन ही बची है, इसलिए लीडर उसे पकड़कर लाने के लिए वैंग को भेज देता है। लेकिन जब वो अपने साथियों के साथ वेंजुअन को पकड़कर ले जा रहा होता है कि तब उसका रास्ता रोकने वाला वेनलिन आ जाता है, जो अपनी बहन को बचाने की बहुत कोशिश करता है, पर उनकी तादाद ज्यादा होने के कारण वो बेचारा कुछ कर नहीं पाता। और फिर वैंग वेंजुअन को पकड़कर लीडर के पास ले आता है, जो कुछ दिन बाद पूरे चांद वाली रात को उसका बलिदान देने का आदेश दे देता है। लेकिन ये चीज देखकर जॉकिन हैरान हो जाती है और वेन्यू से कहती कि ये गलत है, तुम्हें अपने पिता को रोकना चाहिए। लेकिन वो जवाब देता है कि ये इस गांव की परंपरा है, मैं उन्हें नहीं रोक सकता। जो सुनकर अब जॉकिन गुस्से में उसे कहती कि अगर मुझे पता होता कि तुम भी इन अंधविश्वासों पर भरोसा करके अपने पिता के गलत फैसलों में उनका साथ देते हो तो मैं तुमसे कभी शादी नहीं करती। वहीं इधर वेनलिन चुपके से वेंजोन के पास आकर उसे वहां से ले जाने की कोशिश करता है, लेकिन तभी वहां वैंग अपने साथियों के साथ आकर वेनलिन पर हमला कर देता है, जो देखकर वेंजोन तुरंत अपने भाई को वहां से भाग जाने को कहती है। इसलिए वहां से निकलकर जॉकिन के कमरे में छिप जाता है, जिसे देखकर जॉकिन पहचान जाती है कि ये वेंजोन का भाई है, इसलिए वो उसे अपने कमरे में छुपाकर वैंग से बहाना कर देती है, जिस पर फिर वो वहां से चला जाता है। और अब उसके जाने के बाद जॉकिन वेनलिन को समझाती कि ये गांव वाले अपनी परंपरा से कभी नहीं हटेंगे, इसलिए तुम्हें कैसे भी करके उस पाइथन को मारना होगा, यही एक रास्ता है तुम्हारी बहन को बचाने का।
जिस पर वेनलिन मान जाता है। वो अब वहाँ से एक सांप के शिकारी जोंग के पास आता है, लेकिन तभी उसका एक पालतू सांप वेनलिन को काट लेता है, लेकिन भाग्य से जोंग उसे बचा लेता है। तब वेनलिन उसे विनती करता है कि पाइथन को मारने में मेरी मदद करो, वरना मेरी बहन मारी जाएगी, जिस पर जोंग उसकी मदद करने के लिए मान जाता है। अब रात को जोंग का साथी एरमाओ खाने की तलाश में घर से बाहर निकलता है और भूख के कारण वो भगवान को चढ़ाए जाने वाले खाने को ही खाने लगता है। तब उसकी नजर वैंग पर पड़ती है, जो अपने साथियों के साथ चुआन के घर में दस्तक देते हुए दिखाई देता है। और अब बाहर इतने लोगों को देखकर कहीं उसकी चोरी पकड़ी ना जाए, वो डर के मारे कमरे की अलमारी में छिप जाता है। वहीं चुआन भी वैंग से बचने के लिए खुद भी उसी अलमारी में छिप जाता है। तब घर के अंदर वैंग और उसके साथी आ जाते हैं, लेकिन इससे पहले कि वो चुआन को पकड़ पाते वहाँ पाइथन आ जाता है, जो वैंग के साथी पर हमला करके उसे निगल जाता है, जो देखकर सभी डर के मारे वहाँ से भागने लगते हैं। इसलिए अब एरमाओ और चुनवा भी मौका देकर वहाँ से निकल जाते हैं। दूसरी तरफ जोकिन चुपके से वेंजोन को भगाने की कोशिश करती है, लेकिन लीडर और बाकी उसे पकड़ लेते हैं। फिर अगले दिन वेनलिन और बाकी जंगल में पाइथन को पकड़ने आते हैं, जहां जोंग को पाइथन का बिल मिल जाता है। इसलिए उसे अपने जाल में फंसाने के लिए एक पिग को चैन में बांधकर उस बिल के अंदर डाल देता है। और अब जैसे ही पाइथन उस पिग को खाता है, एरमोन और बाकी चैन को पकड़कर बाहर घसीटने की कोशिश करते हैं, लेकिन इतने विशाल पाइथन को पकड़ना आसान काम नहीं था, क्योंकि वो उस चैन को तुरंत तोड़ देता है। इसलिए अब जोंग बीन बजाकर पाइथन को बिल से बाहर निकालने की कोशिश करता है और अब जैसे ही पाइथन बीन की आवाज सुनता है वो तुरंत बाहर आ जाता है और तब वो सभी उसे पेड़ से बांधने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये भी पाइथन का कुछ बिगाड़ नहीं पाता, जो अब सभी पर हमला करने उनकी तरफ बढ़ने लगता है। इसलिए अब जोंग जैसे तैसे बेहोशी वाला बॉम्ब फोड़कर उसे बेहोश कर देता है, जिसकी बाद एरमा और बाकी उसे वहां से ले जाने लगते हैं। लेकिन जैसे ही वो थोड़ा आगे बढ़ते पाइथन फिर से होश में आकर उनके पीछे पड़ जाता है, जो देखकर जोंग एरमा और वेनलिन को जंगल में उनके द्वारा लगाए गए जाल की तरफ भागने कहता है ताकि पाइथन उस जाल में फंस जाए। इसलिए अब वो दोनों तुरंत जाल की तरफ भागने लगते हैं और जैसे ही पाइथन वहाँ आता है कई सारे नोकीले जाल उसके शरीर में लग जाते हैं, जिससे अब जाकर वो मारा जाता है, जो देखकर सभी की खुशी का ठिकाना नहीं रहता। अब रात को गांव के लोग वेंजोन की बलि देने की तैयारी करने लगते हैं। तब वहाँ वेनलिन और बाकी मृत पाइथन को लेकर आते हैं, जहाँ वेनलिन सभी से कहता है कि पाइथन मर गया, आप मेरी बहन को आजाद कर दो। लेकिन गांव के अंधविश्वासी उस मृत पाइथन को देखकर उससे ही माफी मांगना शुरू कर देते हैं और तुरंत वेनलिन और बाकियों को बंदी बनाकर फिर से वेंजोन की बलि देने की तैयारी करने लगते हैं और यही मूवी की शुरुआत वाला सीन होता है। लेकिन तब वो पाइथन फिर से होश में आ जाता है, जो अब तक जीवित था, जो गुस्से में सभी लोगों पर हमला कर देता है, जिससे लोगों में अफरा तफरी मच जाती है और डर के मारे सभी इधर उधर भागना शुरू कर देते हैं। लेकिन तब पाइथन एक एक करके लोगों की जान ले लेता है, जो देखकर जोंग हिम्मत करके पाइथन के मुंह के पास ही बॉम्ब फोड़ देता है, जिससे उसके मुंह में आग लग जाती है। तब गुस्से में पाइथन वेंजोन को निगल कर वहां से निकल जाता है, जो देखकर सभी दुखी हो जाते हैं। अब वेनलिन और बाकी कई सारे डायनामाइट लेकर उस पाइथन को मारने निकल जाते हैं ताकि वेंजोन की तरह कोई और उसका शिकार ना हो। तो वहीं हम पाइथन को देखते हैं जो वेंजोन को अपने ठिकाने पर लाकर उगल देता है ताकि बाद में उसे खा सके, जिसके बाद वो सोने चला जाता है। इसलिए वेंजोन उसे सोता देख तुरंत वहां से निकल जाती है। वहीं दूसरी तरफ वेनलिन और बाकी पाइथन के ठिकाने पर पहुंच जाते हैं, जिनके साथ शौकीन भी शामिल होती है। तब उन्हें वहां पाइथन के अंडे दिखाई देते हैं, जिसे देखकर सभी दंग रह जाते हैं और तुरंत वहां कई सारे डायनामाइट लगा देते हैं ताकि जब पाइथन यहाँ आए तो उसके साथ उसके अंडे भी बर्बाद हो जाए। और तभी वहाँ वो पाइथन भी आ जाता है, इसलिए अब सभी डायनामाइट में आग लगाकर वहां से भाग जाते हैं। लेकिन इससे पहले पाइथन डायनामाइट का शिकार हो पाता, वेनलिन को उन अंडों के पीछे वेंजोन की आवाज़ सुनाई देती है, इसलिए वो डायनामाइट को बुझाकर वेंजोन को बचा लेता है। वहीं जोंग को गुफा की दीवारों पर अजीब पौधे दिखाई देते हैं और ये वही पौधे जो पाइथन को दिन प्रतिदिन बड़ा करते जा रहे हैं। पर तभी वहाँ वो पाइथन आ जाता है, इसलिए जोंग वहाँ से भाग जाता है। आप सारे लोग तुरंत पाइथन की गुफा से भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन पाइथन आकर उनका रास्ता रोक लेता है। इसलिए वेनलिन अपनी जान दांव पर लगाकर उसका ध्यान भटकाता है ताकि तब तक बाकी वहां से भाग सके। इसलिए सभी तुरंत वहां से निकल जाते हैं और तब वो डायनामाइट को पाइथन के मुंह पर फोड़ देता है, जिससे पाइथन घायल तो हो जाता है लेकिन मरता नहीं, और जब तक वो मरेगा नहीं तब तक वो किसी को भी गुफा के बाहर जाने नहीं देगा। इसलिए अब जोंग आखिरी डायनामाइट को अपने पास रखकर सारे लोगों को गुफा के बाहर भेज देता है और खुद का बलिदान देते हुए सीधे पाइथन के मुंह में ही घुसकर डायनामाइट फोड़ देता है, जिससे इतना बड़ा धमाका होता है कि अब जाकर पाइथन मारा जाता है। वहीं अब वेलनिन और बाकी सभी गुफा के बाहर आ जाते हैं, जहां उन्हें लगता है कि ये गांव अब पाइथन के खतरे से मुक्त हो गया है और अब किसी भी मासूम लड़की की बलि नहीं दी जाएगी। लेकिन ये उनकी भूल थी, क्योंकि पाइथन के सारे अंडे फूटकर उसमें से पाइथन के बच्चे निकलने लगे थे। जिसी हॉरर एंडिंग के साथ ये मूवी यहीं समाप्त हो जाती है।
आशा है आपको मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई। यदि हाँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले एक्सप्लेनेशन वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।